नमस्कार दोस्तों, नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोग जितने भी क्रिप्टो यूज़र हैं उन्होंने अपने लाइफ में कभी न कभी P2P से क्रिप्टो बाय और सेल ज़रूर किया होगा। बट क्या आपको मालूम है कि जब हम P2P करते हैं तो उसमें कितना ट्रांजैक्शन फीस जो है अप्लाई होता है या फिर काट लिया जाता है? उसी चीज़ को आज हम वीडियो में जानेंगे विद एन एग्जाम्पल, ताकि आपके मन में जो भी डाउट है P2P से जुड़ा कितना ट्रांजैक्शन फीस काटता है वो आज के इस वीडियो में क्लियर हो जाए। तो बिना किसी लेट के चलिए चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पर और आपको जो है एग्जाम्पल बाय एग्जाम्पल हर चीज़ को क्लियर तरीके से बताते हैं। चलिए लैपटॉप स्क्रीन पर। दोस्तों, आप सभी लोगों को बेहतर तरीके से समझाने के लिए मैंने सामने ओपन कर लिया है नोटपैड। अब एग्जाम्पल के लिए बात करते हैं कि मैंने जो है दस हज़ार रुपये का क्रिप्टो बाय किया P2P से USDT। तो जो भी आपको मैं बता रहा हूँ ये एक्चुअल में एक्चुअल ट्रांजैक्शन का जो है डिटेल मैं आपके साथ शो कर रहा हूँ। तो मुझे मिला one zero nine point seven six USDT। अब इसमें जो है अगर मैं कन्वर्ट करता हूँ तो मुझे टोटल नौ हज़ार एक सौ चौबीस रुपये का जो है USDT मिला। इसके बीच में जो ट्रांजैक्शन फ़ीस काटा वो है आपका आठ सौ छिहत्तर रुपया। तो अगर हम परसेंटेज की बात करते हैं तो परसेंटेज हमारा काट लिया लगभग 8.76%। आपने देख लिया। इस टाइप से जो है आपका ट्रांजैक्शन फीस अप्लाई होता है जब भी आप क्रिप्टो को बाय करते हो P2P से। मेरे लिए एग्जांपल आप देख सकते हो, मैंने जो है USDT का एग्जांपल देके आपको ये चीज़ बताया है। अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं। एग्जांपल के लिए हमने बाय किया आठ हज़ार चार सौ छत्तीस रुपये का USDT P2P के द्वारा, तो हमें जो है USDT मिला ninety one point nine zero USDT हमें मिला। अगर हम इसे इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करते हैं तो सात हज़ार छः सौ उनचालीस रुपये का जो है हमें क्रिप्टो मिला है। तो इसके बीच में जो ट्रांजैक्शन फीस कट गया वो है आपका सात सौ संतानवे रुपया। अगर हम इसका परसेंटेज निकाल लेते हैं तो नाइन पॉइंट फोर परसेंट जो है नाइन पॉइंट फोर परसेंट ये जो है ट्रांजैक्शन फीस अप्लाई हो गया। तो ये हो गया बड़े अमाउंट की बात। आपने देख लिया कि एक में eight point seven six percent काटा, दूसरे में नाइन पॉइंट फोर। अब हम बात कर लेते हैं छोटे ट्रांजैक्शन की, कि आप लोग भी जो छोटे ट्रांजैक्शन करते हैं। एग्जांपल के लिए मैंने बाई किया दो सौ अस्सी रुपये का क्रिप्टो USDT बाई किया और तो मुझे मिला three point one three USDT। अगर हम इसको इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करते हैं तो सिर्फ दो सौ साठ रुपये का मुझे जो है USDT यहाँ पर मिला। ट्रांजैक्शन फीस कट गए आपका बीस रुपये। तो अगर इसको हम परसेंटेज निकाल लेते हैं, ये हो गया अपना सेवन पॉइंट टू परसेंटेज। तो दोस्तों आपने देखा तीन एग्जाम्पल मैंने आपके सामने शो किए। कुछ इसी टाइप से आपका जो है पी टू पी से जब भी आप बाय करते हो, जैसे यू एस डी टी बाय करते हो तो इतना परसेंटेज आपको जो है काटता है। ये जो है वेरी करता है अमाउंट टू अमाउंट, बट आपको सेवन परसेंट से ऊपर ही जो है ट्रांजैक्शन फीस अप्लाई होता है। नेक्स्ट सेक्शन में हम जानते हैं पी टू पी जब हम सेल करते हैं उसमें कुछ काटता है कि नहीं। दोस्तों आपने देखा कि जब हम पी टू पी के द्वारा बाय करते हैं तो कितना ट्रांजैक्शन फीस जो है काटता है। मैंने आपको दिखाया यू एस डी टी का एग्जाम्पल देके। उसी प्रकार से अगर हम बात करें कि जब हम पी टू पी से किसी भी कॉइन को सेल करते हैं, चाहे वह आपका यू एस डी टी हो, शिबा इनु हो, बिटकॉइन हो, इथेरियम हो, एक्स आर पी हो, जो भी कॉइन हो, तो उसमें क्या ट्रांजैक्शन फीस काटेगा कि नहीं। तो दोस्तों आपको बता दूं, पी टू पी से जब भी हम कॉइन को सेल करते हैं तो कोई भी ट्रांजैक्शन फीस उस पर नहीं काटता है। आप जितने का क्रिप्टो सेल करोगे आपको उतना ही अमाउंट मिल जाएगा। क्योंकि आपको अगर पता नहीं, बता दूं, जब भी हम किसी क्रिप्टो को सेल करते हैं पी टू पी के द्वारा तो हमारे पास जब पूरा अमाउंट आता है तभी जाके हम जो है यहाँ से क्रिप्टो रिलीज़ करते हैं। तो इस चीज़ में जो है हमारा ट्रांजैक्शन फीस नहीं कटता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज जो पी टू पी के ट्रांजैक्शन फीस के ऊपर यह वीडियो था आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। और आज से आप जब भी पी टू पी करेंगे तो आपको जो है ये चीज़ ध्यान में रहेगा कि कितना ट्रांजैक्शन फीस मुझे चुकाना होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है, तो आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। अगर आप लाइक करेंगे तो हमारा वीडियो जो है और भी लोगों तक पहुंचेगा और यूट्यूब जो है हमारे वीडियो को रीच को बढ़ाएगा। और अगर आपको ऐसी वीडियोस फ्यूचर में चाहिए तो हमारे चैनल knowthestuffs को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन दबा लिया कीजिए, तभी जाकर हमारा अपडेट आपको मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए Gaurav Kumar मेहता का नमस्कार स्वीकार कीजिए। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।